हेलो इस्टुएंट मैं डॉक्टर बरत कमार और आप लोग पढ़ रहे हैं प्रेटिकल जोगर्फी प्रेटिकल जोगर्फी में हमारा टॉपिक चल रहा है मैं प्रोजेक्शन और मैं प्रोजेक्शन में अब तक हम दो प्रोजेक्शन पढ़ चुके हैं जिसमें आपने एक मा दान कच्छानसलों वाला संकूः को पढ़ ली हैं आज हम एक नया प्रोजेक्शन पढ़ेंगे जिसका नाम है बॉन प्रोजेक्शन यानि की बॉन प्रच्षेव बॉन प्रच्षेव यह हैं एक संकू का संसुदत रूप है और इसे रिगोवर्ट बॉन ने इस भी जानते हैं तो हम लोग आज इस प्रच्छेप को पढ़ेंगे इसको थोड़ा से हम लोग यहां पढ़ लेते हैं को कोशन को कोशन दिया गया है निम्रिक विवड़ की साहता से बॉन प्रच्छेप का रेखा जाल खीचिए और मापनी दी गई है एक अनपात 12 करोड़ 50 ला है उत्तर का और जो चेतर का विस्तार हमें रखना है वो रखना है पंदर डिग्री उत्तर से 75 डिग्री उत्तर यच्छांस इसी में जो देशांतरी विस्तार रखना है वो रखना है हमें 15 डिग्री पूरव से 165 डिग्री पूरवी देशांतर के बीच में हमें इसको रखन और इस प्रकार से हम दोगशेंगे, यह हमारा बॉन प्रच्ष्चिप का कोशन है, जिसे हमें सॉल्व करना है, तो सब से पहले तो आप लोग जानते होंगे, कि सबसे पहले हमें इसका क्या रीडिेशन निकालना बड़ेगा, या गोले का अर्द्व्यास निकालना के लिए सबसे पहले आपको यहां पे आर वरावर या रिडिशन वरावर प्रत्वी का प्रत्वी का वास्त्विक अर्थव्यास बट्टे दी गई प्रदसक विन का हर यह हमें फॉर्मूला एप्लाई करना होगा तो इसके अकॉर्डिंग जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो रिडिशन वरावर प्रत्वी का वास्त्विक अर्थव्यास तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि प्रत्वी का वास्त्विक अर्थव्यास अगर आप लोग सेंटीमिटर में लेंगे तो 63 करोड़ 50 लाख लेना पड़ेगा अगर आप इसको इंचों में बना रहे हैं तो आपको इसका 25 कोड़ इंच लेने होंगे यह इसके किया नयम होते हैं लेने की और अर्थव्यास कितना होता है यह बीडियो नंब एक है आप उसको जरूल देखें उसमें यह नियम बताए गया किस परकास से हम लोग इसको इसकों इंच लेते हैं और जब आप व्यडियो नंजेए место इसके बाद में आप दो तीन चार जो बागी वीडियों आपको समझ में आएंगा तो इसमें हम लोग आगे इसको शॉल करेंगे कि प्रत्वी का वास्तिविक अर्थ व्यास तो वास्तिविक अर्थ व्यास कितना है 63 करोड पचास लाख बट्टे अब यहां पर उसमें करें दी गई प्रत्विन का हर तो आप यहां देख लीजिए यह अंस होता है एक और यह हर दिया गया है तो हर दिया गया है बारे करोड पचास लाख तो जब आप इसको सोल्ब निकली यहां इसका भाग देंगे इसका आंस्सर आएगा 5.08 संटीमी और बनाने के लिए आपको इसके दो step पूरे करने पड़ते हैं जब जाके हमारा ये bonnprachhip complete होगा तो सबसे पहले हमें करना ये है कि जैसे भी आपने देखा कि हमारा जो गोले का जो अर्थव्यास आया वो आया 5.08 cm तो इसके लिए आपको क्या करना है कि अपना scale लेना है और scale में जब आप देखेंगे तो उपर जो भाग दिये गए हैं छोटे वाले कॉलम ये centimeter के हैं और नीचे वाले भाग जो दिये गए हैं वो inch के हैं तो ये एक fit का scale है जिसमें 30 cm या 12 inch की दूरी दी गई है तो सबसे पहले आपको करना यह है कि 5.08 या 5.1 यानि कि 5 cm तो आपको पूरे पूरे लेने हैं और 0.8 को आप 0.10 माल लें तो इस में से 5 cm पूरे और 10 mm में से 1 mm आपको ओल लेना है यानि 5.1 cm की दूरी आपको क्या करने हैं हमने प्रकाल में भननी है तो प्रकाल में दूरी भनने के लिए हम लोग क्या करते हैं यहां पे यह जो आपकी प्रकाल होती है यहां 0 पे रखें और इसको आप लोग जो पैंसल है आप उसको 5.1 तक इसको लेके आएं 5.1 को लेने के बाद में फिर हमें क्या करना होगा इसके लिए हमें यहां पर एक इसका गोला खींचना होगा या इसका हमें ब्रत बनाना होगा तो जैसे मान के चलें कि हमने यहां पर इस प्रकास से यह 5.0 बन का एक ब्रत ले लिया अब आपको करना क्या है कि जहां पर यह पैंसिल की जो नौब रहेगी बीच में यहां पर आपको एक पॉंट लगाएं और इसको गोले को चार भागों में आप इसको बांट लें इस प्रकास से आप क्या करेंगे इस गोले को चार भागों में बांट लेंगे फिर आपको इसके तीन भाग इसमें से अठा देने हैं और अपने पास केवल आपको क्या रखना है चत्रतांग की हमें इसका हमें अपने पास रखना है अब इसके बाद में यहाँ पे हम लोग इसको ओविंदू कहते हैं इसको हम लोग A और यह B तो आपने देखा कि यह जो अर्दव्यास है वो कितने का है वो है 5.08 सेंटी मीटर का लिया है 5.10 का लिया है इस प्रकार से आपने जाइक चत्रतांग ज्याद कर लिया अब वो कोशन में कह रहा है पहले को देखते हैं क्या कह रहा है कि रेखन तराल 15 डिगरी रखीए तो रेखन तर पंदर डिगरी रखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि यहाँ प 75 और 90 इस प्रकास से आपको इसको क्या है कि कॉड़ों में विभाज़त करना है तो पहले ये 15 डिगरी 30 45 60 कि 75 और 90 इस प्रेकास से आपको क्या करना है कि पहले आपको यह जो 90 का कौर दिया गया है इसको 15-15 डिग्री के आधार पर आपको इसको 6 भागों में बाट लेना है इसके बाद में हम यहां पे इनके नाम भी दे सकते हैं जैसे B, C, D, E, F, G इस प्रेकास हम क्या करेंगे कि यहां पर इसको हम नाम दे देंगे अब वो इसी में कह रहा है कि मानक का च्छांस यह आप देख रहे होंगे यह मानक का च्छांस है वो कितना है 45 डिग्री उत्तर कह रहा है इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि आप देखे जो यह वाली O और E बिंदु को आधर मानते हुए जब आप इस पर चान्दा रखेंगे और यहां पर एक आपको 90 डिगरी का कौण बनाना है तो इसको हम क्या करेंगे 90 डिगरी के कौण की तरफ इसको खीचेंगे ऐसे किसको O और E जो आपका दिया गया जो भाग है E O E रेखा को हमने क्या कि यहां से 90 का कौण हमने ले लिया अब जापकी जो और E रेखा है इसको भी आप आगे बढ़ाएंगे इसको भी हम क्या करेंगे आगे बढ़ाएंगे और यह एक स्थान पर यहां पर इसको क्या कर रही ह तो हमने क्या किया कि OA को भी आगे बढ़ा दिया और इदर से हमने यहाँ पर जो e है 55 का कौन है यहाँ पर 95 बना ट्योंड बनाते हो इसको ऊपर आगे बढ़ाया तो यहाँ पे पो इसको काट रहाurg इसलिब इसी में हमें क्या करना पड़ेगा कि B और C की रेखा को आप प्रकार में लीजिए और इस प्रकार से हम लोग इसको प्रकार में लेंगे तो B और C की दूरी को यहां प्रकार में लेंगे कि आप देखेंगे कि यह जो रेखा जो BC की आपने O-BINTH-KUMA-T-CAMP लगाया यह C, D, E, F, G इन सभी रेख़ां को क्या कर रही है, आप लोग देखेंगे यह क्या कर रही है, ज़िए सभी रेखां को काट रही है, तो अब हम क्या करेंगे इसी में इन पर लंब डालेंगे O B के समानंतर तो यहां पर O B के समानंतर इसके उपर यहां पर यहां पर C पर यहां D पर E पर F पर और G पर हमने क्या किया कि G तक यहां पर इस प्रकास से O B के समानंतर यहां पर हमने इस पर लंब डाल दिये अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर हमें इनको नाम देना पड़ेगा तो जैसे हमने नीचे वाला जो कॉंड है पंद्रे का इसको H उपर वाले को I इससे उपर वाले को J K और L तक हमने इसको नाम दे दिये तो यह यहाँ पर H इसको इधर में small h small i small j small k और L से मैंने इसको माल लिया तो अब हमने क्या किया कि सभी पर सबसे पहले हमने 5.08 की एक रेखा खींची एक गोला बनाया उसका चर्टो थांग लिया 15-15 के डिग्री कॉंडम इसको बांट दिया फिर हमने क्या किया कि यह जो 45 डिग्री का कॉंड बनाते हैं उपर की लंब खींचा और जो आगे चल करके इदर से ओ एको बढ़ाते हुए जहां पर क्रोस्ट करेगा वो पी देखा होती है अब इसी पे हमने क्या किया कि बी इसी की दूरी ली और ओ को कि कि इस चांप लगा दिया जो कि बन करके अभी तयार हुआ है इसको हमें एक कह देते हैं अब जो हमें मेन प्रोजेक्शन बनाना है वो हमें इदर बनाना है तो मेन प्रोजेक्शन बनाना के लिए हमके लोग क्या करेंगे कि एक पी और एम कुई रेखा की चलेंगे कि हम इसको P माल लेते हैं और इसको भी M माल लेते हैं जो की एक बिनाम आपकी रेखा है फिर आपको करना ये है कि अपनी ये जो आपकी प्रकाल है इस प्रकाल को यहां P पे लगाईए और पैंसिल को अपनी को यहां पर E तक ले जाईए इस प्रकाल से आप E तक लाएंगे औ और बापिस इस प्रकाल को पीपर ले जाकर के और एक चांप लगा देंगे तो जब आप इसको पीपर यहां प्रकाल रखोगे और पैंसिल चांप लगाओगे तो इस प्रकाल से एक चांप आपका निकल के आएगा अब आप देख रहे होंगे कि यह जो चांप है यह कितने ड अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे तो पहले कोशन में देख लेते हैं कि अच्छान से विस्तार कितना है अच्छान से विस्तार को कह रहा है कि 15 दिगरी उत्तर से 45 दिगरी उत्तर अच्छान से रखी तो 45 तक तो आपकी रेखा आ गई है इसका मलब याभी आपको 60 और 75 दो रेखा हैं आपको और लेनी होंगी उसके लिए आप लोग क्या करना पड़ेगा कि बापिस से आप लोग यहां पे जो रेखा दी गई है यहां पे जो बी और सी क्योंकि यह पंदरी अंतर आले बी सी को अपनी प्रकाल में भरिए और यहां पे 45 के ऊपर दो निसान दू आप लिए तो वह 30 को प्रतिस करेगा एक निसान और आप ले जाएंगे तो यहां पर वह आप लोगों के पंदर गृट को परतसित करेगा तो आपको दो निसान यह दूरी लेकर के दो निसान ऊपर लगाने 45 से दो नीचे लगाने हैं अब वही फिर आपको क्या करना है कि पैंसिल को खोलना है और पी को किंदर मानना है और पी को किंदर मानते हुए इन सारे चापों को इसको टच करते हुए इसको टच करते हुए इसको टच करते हुए इनको क्या चापों को पूरा करना है तो जैसे पहले आपने उपर वाला चाप पूरा कर लिया यहां आपने देखा आई यह आपकी कि यह 45 यह 30 यह 15 यह 60 और यह 75 तो अच्छानसी विस्तार आपके बन चुके हैं 15 से लेकर के पिचतर जो कोशन में आपके कह रहा है कि छेत्र का विस्तार 15 लिए उत्तर से 25 लिए चांस रखिए अब आपको करना क्या है कि अब आपको बनाना है देशां देशांत्र रेखाय में लिए हमें यहां से यह जो ह ह मान यहां पर हैं इनके दृषा को प्रत्सक्ma करना है कि यहां पर यह का मान पूर्द लिए 15 लिगैंसों इसकी दूरी के पंदर जिरी कि 15 डिग्री पूरब से 105 डिग्री पूरवी देशानतर, यानि आपको एक रेखा 15 डिग्री गी, एक आपको यहां पे 30 की, एक 45, एक 60, एक 75, एक 90, एक 105, एक आप लोगों को 120, एक 135, एक 150, और एक आपको 165 की रेखा बनानी है अब आप रेखाओं के लिए के दिरे रेखाएं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे रेखाएं यानि कुल आपको 11 रेखाएं बनानी होंगी, उन ग्यारे रेखाओं में एक रेखा हमारे पास और रेडी पहले से है अब पांच रेखाएं आपको इदर बनानी है, देशामतर के लिए पांच आपको इदर बनानी पड़ेंगी अब हमें करना यह होगा कि पांच निसान तो आपको इदर लगानी होंगे वो पांच इदर लगानी है अब यह दूरी जैसे आप 15 को देलो पहले सबस्वेले, 15 वाली को, तो यहाँ पे 15 के लिए H की दूरी है, 15 वाली कौन पे, C पे, तो 15 के लिए यहाँ आप लोग क्या करेंगे, प्रकाल पैंसिल से दूरी भरें, और यहाँ पे बीचवे रेखा से इनको 5 निशाल लगा लें, फिर आपको क्या करना है, इस से उपर देखिए कि आई वाली दूरी, जो 30 डिग्री की है, फिर आपको आई के लिए इसमें फिर द्वारा से दूरी लेनी है, जो कि आई जो कि 30 डिग्री की है, या कौन की है, इसको यहाँ ले जाए और 30 वाली पर 5 निशाल लगा दीजी, जब आप 5 निशाल, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसी 5 निशाल आपको इधर, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसे ही आप उपर आएंगे, उपर आने पर आपको यह 25 डिग्री का जो रेखा है वो 45 का लीजिए, और यहाँ 45 पर वही सेम यहाँ पर 5 निशाल लगा दीजि इसका है तो 15 के लिए दूरी, तीसका है तो 30 के लिए दूरी, पांच निशाल इधर, पांच निशाल इधर, ऐसे आप सब पर क्या करेंगे, यहाँ से दूरी ले लेकर के आप इस पर निशाल लगाएंगे, अब हमें करना यह होगा, कि बाकी जो आप पहले इसको मिला यह सवी रेखाओं को टच करते हुए, आपको मिलाना है, इस प्रकास से जब आप इसको मिलाएंगे, तो जब आप इसको सही से करेंगे, इस प्रकास से यह सही ढंग से यह निकल करके, अपनी आप सोते ही पैंसिल से काफी अच्छा बनेगा यह, तो आप लोग इसको ऐसे बनाएंगे इधर का जो एक्षा वाला भाग है उसको आप क्या करेंगे इसको अठा देंगे ऐसे यह जो इदर के पांच भाग दिए गए हैं उनको भी आप इस प्रकास से बना लें ऐसे और यह जो भाग है इसको भी हम लोग क्या करते हैं इसको अठा देते हैं इसको हम लोग अठा देते हैं फिर यहां पर हम लोगों यहां पर वही इसकी अब देखो अब हमें इसका करना क्या है देशांतर को लिखना पड़ेगा तो 15 है डिग्री पूरव से 165 पूरी देशानतर तो हमको यहां 15 है 30 45 60 75 90 105 120 135 150 165 तो यह कह रहा है पूरव से पूरव तो यह भी पूरव ही होगा और यह भी क्या है पूरव ही होगा अब अच्छा स्रेका कितनी कह रहा है 15 से 75 तो यह 15 यह 30 यह 45 यह 60 और यह पिचत्त इस प्रकास से यह बन जाती है और इसमें हम लोग देखेंगे जो मानक अच्छा इस टेंडर जो पैलर है वो 25 डिग्री पे इसको थोड़ा से हम लोग क्या करेंगे डार कर देंगे इसके अंदर लिखेंगे मानक अच्छांस या स्टेंडर्ड पैलर तो यहां पे हम लोग मानक अच्छांस लिख देते हैं एक चीज़ ध्यां रखेंगे कि यह जो आपका पी बिंदू है यह केंद्र नहीं है अगर आपको केंद्र निकालना है तो यह आप बीसी की दूरी लीजिए प्रकाल में और यहां पर बापिस 75 के ऊपर ही आपको यह निशान लगाना होगा जो जहां होगा यहां पर यह जो आप देख रहे होंगे यह यह नॉर्थ पोल को सो करेगा तो यहां पर हम लोग लिख देते हैं नॉर्थ पोल और इस प्रकास से यह बन करके तैयार हो जाता है बॉन प्रच्छेप यह जो बॉन प्रच्छेप है जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये एक संसुदित संकू का प्रच्छेप है जिसे रिगोवर्ट बॉन ने इसको सबसे पहले बनाये था और उसी के नाम पर इसका नाम बॉन प्रच्छेप रखा गया है इसका जो सही सुद्ध छित्रपल होता है वो 45 डिग्री मानक अच्छां होते हैं वहाँ पर कम सुद्ध होता है तो यह आज का कंप्लिट हो गया हमारा बॉन प्रच्छेप तो कल हम कोई नया प्रच्छेप पढ़ेंगे अगर आप कोई वीडियो समझ में आ गया है तो आप लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ठेंक्यू उहाँ था करेंगे।